Hey guys, welcome back to my YouTube channel RBP EDUCATIONAL TRICK'S। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि how to introduce yourself. मतलब अगर आप कहीं पे अपना इंट्रोड्यूस दे रहे हो, इंट्रोडक्शन दे रहे हो, तो आप अच्छे से कैसे दे पाओगे, मैं आज टॉपिक बाय टॉपिक बताऊंगा। बिल्कुल आसानी से समझ जाओगे आप। बस आपको टॉपिक, कुछ टॉपिक याद रखने हैं और बस आप आसानी से समझ जाओगे। क्योंकि किसी भी स्टूडेंट का या फिर आप कहीं पे interview देने जाते हो तो आपका इंट्रोडक्शन ही आपका फर्स्ट इंप्रेशन होता है। अगर आप अपना फर्स्ट इंप्रेशन ही अच्छे से नहीं दे पाते हो, वहीं पे आपका इंप्रेशन ख़त्म हो जाता है। तो आज मैं बताऊंगा कि आप अच्छे से कैसे दोगे अपना इंट्रोडक्शन, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, बिना टाइम के बाद वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपको सबसे पहले क्या याद रखना है फर्स्ट नंबर पे, वो है आपका ग्रीटिंग्स। ग्रीटिंग्स मतलब क्या कि जैसे कि good morning sir, good morning madam, good morning everyone, या फिर, अ, गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग, या फिर गुड नाइट। जब भी आप उसे फर्स्ट टाइम मिलते हो, ठीक है, तो वो आप इसमें से कुछ भी एक वर्ड बोलोगे, ठीक है। उसके बाद आपको बोलना है सेकंड नंबर पे thank them. Thank them में आप क्या बोल सकते हो, आप बोल सकते हो, पहले तो आप ये बोल सकते हो thanks for giving me the opportunity. एक छोटा सा लाइन है ये, thanks for giving me the opportunity. लेकिन अगर आप बड़ा वाला याद कर सकते हो तो आपके लिए ये ज़्यादा बेटर रहेगा। जैसे कि ये बोलना है कि first of all thank you for giving me this opportunity of introduce myself, ठीक है। मतलब कि, कि सबसे पहले आप thank you अदा करोगे कि आपको ये अपॉर्चुनिटी मिला है अपना खुद को बताने का, ठीक है। उसके बाद आप तीसरे नंबर पे अपना नेम बताओगे। नेम में क्या बोल सकते हो आप, एक तो आप बोल सकते हो my self, my self, जो भी आपका नाम है एक्स वाई जेड। लेकिन ये एक अनफॉर्मल तरीका है, अनफॉर्मल। लेकिन ये आप कब बोल सकते हो, अपने फ्रेंड्स के साथ। जब आप फ्रेंड्स के साथ बैस-, बैठे हो तो आप बोल सकते हो। लेकिन जो फॉर्मल तरीका है, मतलब जो फॉर्मल तरीका है वो आप बोल सकते हो my name is X Y Z, मतलब जो भी आपका नाम है वो, या फिर I am X Y Z, मतलब आपका जो भी नाम होगा वो आप एक्स वाई जेड के जगह डाल सकते हो। तो मेरे हिसाब से आपको my name is X Y Z बोलना ज़्यादा बेटर रहेगा, ये वाला। उसके बाद एक लाइन अगर आप स्टूडेंट हो तो ये भी जोड़ सकते हो कि I am a student, ये आप बोल सकते हो आसानी से, I am a student. उसके बाद अगला जो लाइन है वो भी आप बोल सकते हो, ठीक है, क्योंकि इस दोनों में मैंने स्टार लगाया है, इसे आप आसानी से बोल पाओगे और ये छोटे-छोटे लाइन आपको एक अच्छा सा इंट्रोडक्शन बनाकर दे देगा। उसके बाद आप बोल दोगे I am twenty, twenty one years old या eighteen years old, sixteen years old, जितने भी साल के आप हो वो आप यहाँ पे लगा दोगे ट्वेंटी वन के जगह पे। तो मैंने लिखा है I am twenty one years old.
उसके बाद अगला जो पॉइंट है चौथे नंबर का, वो है आपका प्लेस। प्लेस मतलब क्या, जगह, ठीक है, मतलब आप किस जगह से बिलोंग करते हो। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो I am from, या तो आप बोल सकते हो I am from जहाँ से हो, जैसे कि मैं बिहार से हूँ तो B I H A R Bihar, I am from Bihar, या फिर I belong to Bihar, Delhi, ठीक है, जहाँ से भी हो आप उस जगह का नाम यहाँ पे बोल सकते हो। और अगर आप कहीं interview देने जा रहे हो तो आप क्या बोलोगे, I am from Bihar itself, मतलब मैं बिहार से ही हूँ। इटसेल्फ मतलब होता है से ही। जगह आप जहाँ पे interview दे रहे हो और वहीं पे introduction दे रहे हो तो उस जगह पे आप इटसेल्फ लगाओगे, अन्यथा आपको इटसेल्फ नहीं लगाना है, ठीक है, सिर्फ बोल दोगे I am from Bihar. तो मैं आपको एक स्टूडेंट के लिए बता रहा हूँ तो इटसेल्फ का आपको ज़रूरत नहीं होने वाला है, फिर भी मैंने बता दिया। फिर अगला पॉइंट है आपका क्वालिफिकेशंस, मतलब आप कहाँ पे किस क्लास में पढ़ रहे हो, आपका क्वालिफिकेशन क्या है। तो इसको भी आप तीन चार तरीके से बोल सकते हो। पहले तो बोल सकते हो I am in class, जिस भी क्लास में हो। सपोज that अगर आप ट्वेल्थ में हो तो बोल सकते हो I am in class twelfth, ठीक है, या फिर बोल सकते हो I am in twelfth standard, ठीक है, I am in twelfth standard, ये भी बोल सकते हो। या फिर आप बोल सकते हो I am pursuing twelfth या फिर ग्रेजुएशन, क्या बोल सकते हो, I am pursuing graduation, मतलब क्या कि आप अभी परसुइंग मतलब होता है जो किया जा रहा है, मतलब I am pursuing graduation मतलब मैं अभी ग्रेजुएशन कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप बोल सकते हो I am pursuing graduation मतलब मैं अभी ग्रेजुएशन कर रहा हूँ। अगला अगला जो लाइन है वो है I am in BSc second year. अगर आप ग्रेजुएशन में ही हो, बीएससी में हो, बीए में हो, जहाँ भी हो, फर्स्ट ईयर में हो या सेकेंड ईयर में हो, तो आप बोल सकते हो I am in BSc second year, BA first year, BA third year, BSc third year, ऐसा कुछ भी इसमें बोल सकते हो। अब अगला है स्किल के बारे में, मतलब आपने कोई टेक्निकल डिग्री लिया है तो आप बोल सकते हो, जैसे कि I have done D C A course या फिर A D C A course, ये एक कंप्यूटर का कोर्स है, तो अगर आपने किया है, या फिर I have done I T I diploma, जो भी है, तो आप बोल सकते हो I have done I T I, I have done diploma course, I have done D C A, I am done, I have done A D C A. तो इस तरह से आप जो भी अगर कोई स्किल है आपके पास तो उस वो भी आप इसमें जोड़ सकते हो। उसके उसके बाद सेवन नंबर जो पॉइंट है वो है फैमिली। जैसे कि आप बोल सकते हो, ये तो सबको बोलना है, in my family apart from my parents, एक यहाँ से लेकर यहाँ तक पेरेंट्स तक, in my family apart from my parents I have an elder sister, या फिर आप यहाँ पे बोल सकते हो I have a brother, a brother and two sisters. मतलब जितने भी आपके भाई बहन हैं वो आप अपने हिसाब से यहाँ पे बोल सकते हो, लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद आठवां जो पॉइंट है वो है हॉबीज। हॉबीज मतलब क्या, वैसा काम जो आपको सबसे ज़्यादा पसंद हो। जैसे कि my hobby is listening, listening, listening to music, मतलब क्या, मुझे गाने सुनना पसंद है, या क्रिएटिंग यूट्यूब वीडियोस, ये जो मेरा है ये मेरा हॉबी है। तो आप बोल सकते हो my hobby is listening to music, my hobby is playing cricket, playing, ऐसा भी बोल सकते हो my hobby is playing cricket, my hobby is listening to music, my hobby is creating YouTube videos. तो इस तरह से जो भी आपका हॉबी है वो भी आप बोल सकते हो। उसके बाद जब आप अपना आंसर ख़त्म करोगे, मतलब एंड योर आंसर, जब आपको अपना आंसर ख़त्म करना होगा तो आपको ये दो लाइन बोलना ही है लास्ट में, ताकि आपका इंप्रेशन अच्छा रहे, जो कि है दैट्स ऑल अबाउट मी, मतलब ऊपर का जो है सारा वो मेरे बारे में है, और लास्ट में आपको थैंक यू बोलना है। इस, इसी सब टॉपिक पे मैंने अपने लिए एक बनाया है, जैसे कि मान लो आप, मैं एक स्टूडेंट हूँ और मैं अपने लिए एक जो है इंट्रोडक्शन तैयार किया हूँ। तो सबसे पहले हम क्या बोलेंगे, good morning sir, first of all thank you for giving me this opportunity to introduce myself. अब my name is Pushpam Thakur, क्योंकि मेरा नाम पुष्पम ठाकुर है तो मैंने अपना नाम यहाँ पे लिखा है। My name is Pushpam Thakur, I am 21 years old, I am a student, I am from Bihar, क्योंकि मैं बिहार से हूँ। फिर आगे जो है वो है I am pursuing graduation from L N M U, मतलब मैं जो है, मतलब मैं जो हूँ ग्रेजुएशन कर रहा हूँ L N M U, Lalit Narayan Mithila university से। ओके, उसके बाद अगला है I have done K Y P and A D C A course, मतलब मैंने के वाई पी और ए डी सी ए कोर्स कर रखा है स्किल के तौर पे। अगला है in my family apart from my parents I have an elder sister, मतलब क्या है कि मेरे फैमिली में मेरे माता पिता के अलावे मेरी एक सिस्टर है, एल्डर सिस्टर। उसके बाद है my hobby is creating video for YouTube, मतलब मेरा जो हॉबी है वो क्रिएट करना है, वीडियो क्रिएट करना है, वो भी यूट्यूब के लिए। और लास्ट में हम बोल सकते हैं that's all about you, thank you. तो कुछ इस तरह से आप अपना इंट्रोडक्शन दे सकते हो आप, और आप अपने लिए एक अच्छा सा इंप्रेशन क्रिएट कर सकते हो। ठीक है, तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस देखते रहने के लिए। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।